आज की उडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ वोशिंग मसीन में मौस्कुटो नेट को कैसे ड्राइ करें तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इस्ट्रक्शन्स है वो लिखा रहता है कि मौस्कुटो नेट को या बहुत सारी चीजे रहती है जिसे आप washing machine में सुखा भी नहीं सकते हैं और wash भी नहीं कर सकते हैं तो musquito net है washing machine में wash नहीं की जाती है और सुखाई भी नहीं जाती है अगर आप सुखाते हैं तो machine हो खराब हो सकती है और आपकी musquito net हो सुखेगी भी नहीं और अच्छे से wash भी नहीं होगी तो आज मैं आपको बहुत ही गजब की ट्रिक बताने वाली हूँ मस्किटो नेट को वासिंग मशीन में सुखाने की YouTube में कोई भी वीडियो आपको नहीं मिलेगा जो मस्किटो नेट का सुखाने का ट्रिक बताया गया है तो मैं आज आपको बताऊंगी इसी बात पर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा कर और और औल को सेलेक्ट कीजिए ताकि हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे तो चलिए मैं आपको बताती हूँ इसे कैसे ड्राइ करना है तो मैंने इसे पहले से वास करके रखा है मैं मस्क्यूटोनेट को वासिंग मसीन में वास नहीं की हूँ ये जो कपड़े है मेरे पास उसे मैं वासिंग मसीन में वास की हूँ तो चलिए मैं आपको करके दिखाती हूँ तो इसी बात पर आप हमारे वीडियो को लाइक कर देजे और शेयर जरूर कीजे ताकि बहुत सारे लोग है ओ अच्छे सही से ड्राइ करना सीख ले याद रखे कि आपको वासिंग मशीन में इसे धोना नहीं है तो चलिए मैं आपको ट्रिक बताती हूँ थो आपको लेना है एक कोई भी कपड़ा जिससे आप वासिंग मशीन में सुखा सकते हैं मैंने आपको पहले भी बताया तो अब इसमें डालनी है मस्क्यूटो नेट अब इस तरीके से फोल्ट कर लेनी है तकि मस्क्यूटो नेंग यो और कवर हो जाए और आपको इसे कैसे सुखाइंगे तो आप वश्ण में हमारी बताई हुई ट्रिक से सुखाइंगे तो आपको इसे ओपेन कर लेना है ड्रायर को इसके वाद आपको निकाल लेना है इसकी जो वील है उसे उसके बाद आपको इसे ड्रायर में इस तरीके से डाल देना है आप याद रखी मोस्कीटो नेट है वो अच्छे से कवर होनी चाहिए तो इस तरीके से आप देख सकते हैं मैं इसे डाल दी हूँ उसके बाद आपको वील को लगा देना है और आपको इसे अच्छे से होने दे आपको मेशीन को अन कर लेना है यह बात आप याद रखें देखिए ड्राई हो रही है जैसे ही टाइमर है वह जीरो नंबर पर आ जाएगी उसके बाद मैं आपको बताती हुँ तब तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लिजे मेरी एक वीडियो है जिसम भड़ा करना बताया जो इसे वीडियो को जरूर देखे और उसे लाइक भी करेंसे बहुत ही काम की वीडियो है और मैं उस उसवीडियो का लिंक हमारे इस वीडियो के लाश्ट में भी दे देखिए हमारी जो इस पीन टाइमर है जीरो में आ चुकी है और थोड़ी देर घूमने के बाद यह ओफ हो जाएगी अभी देख रहे हैं मशीन है वो सेख हो रही है उसके बाद इसे अच्छे से क्लोज होने देंगे थोड़ा वक्त लगता है जीरो पे आने के बाद क्लोज ह होने देंगे उसके बाद इसे ओपेन करेंगे तो अब आपको इसे ओपेन करना है ओपेन करके इसे भी ओपेन करना है और आपको वील को निकाल लेना है वील को निकालने के बाद इसे निकाल लेना है तो इसे ओपेन करना है पहले तो मैं इसे क्लोज कर देखी हूं तभी मै मैं आपको इसे open करके दिखाती हूं हमारी जो मॉश्किटो नेट है वो अच्छे से dry हो गई है पूरी सूख गई है बिल्कुल भी इसमें पानी नहीं है तो आप इसे कहीं भी छामे या धूप में अगर धूप में भी डाल दें अगर धूप नहीं है तो आप इसे छामें भी स्प्रेट कर सकते हैं आप इसे 5-10 मिनिट तक के लिए स्प्रेट कर देंगे अच्छे से सूख जाए कि आप किसी भी कपड़े को वाशिंग मशीन में ड्राइ करते हैं तो आपको उसे धूप में थोई देर के लिए स्प्रेट करना होता है ताकि जो मॉश्चर है वो तब ह खतम हो जाए तो आज की उडियो में आपने सीखा वासिंग मसीन में मस्क्यूटोनेट कैसे ड्राइग करें